आज हम करेंगे क्लास सेवंथ चैप्टर एक्सपोनेंट्स पार्ट टू क्लियर है इसका फॉर्स पार्ट यहनकी फॉर्स वीडियो हम बना चुके हैं जिसके अंदर हमने बद एक्सपोनेंट्स की डेफिनेशन क्लियर की थी उसके बेस पे कुछ कोशन्स किये थे अब हम आगे करेंगे एक्सपोनेंट्स के लाज यानके एक्सपोनेंट्स के कुछ कानून होते हैं कुछ रूल्स होते हैं जिनके बेस पे हम क्या करते हैं को सोल करते हैं हम वही करेंगे देखो भी, first law, क्या है, a raised to power m multiply a raised to power n, क्या है, a raised to power m multiply a raised to power n, क्या पता चल रहा है यह देखो, यहाँ पर यह क्या है, base, base क्या है, same, and power क्या है, अलग-अलग, क्या रूल हुआ, जब base same हो, और power अलग-अलग हो, तो हम कैसे लिखते हैं इसको, a raised to power m plus n, कैसे करते हैं, a raised to power m plus n, कब होता है यह, जब base same है, and power अलग-अलग है, तो powers क्या हो जाती है, add हो जाती है, समझ में आया, तो powers क्या हो जाती है, add हो जाती है, second law क्या है, a raised to power m, divide a raised to power n, क्या है, A raise to power N divide A raise to power N जब base same है N power अलग-अलग है बट बीच में क्या हो रहा है divide और वहां क्या हो रहा था multiply हमें powers को plus कब करना है जब क्या हो रही हो multiply और जब divide हो रही हो तो क्या करना है powers को subtract powers को minus clear हुआ A raise to power M divide A raise to power N तो क्या कर देंगे A raise to power M minus N समझ में आ गया वही थर्ड ला क्या है A raise to power M multiply B raise to power M क्या है A raise to power M multiply B raise to power M यहां तक समझ में आया अब देखो यहां क्या है जब base अलग-अलग है and power same है वहां क्या था जब base same थे और power अलग-अलग थी अब क्या है जब base अलग-अलग है and power same है और क्या हो रहा है multiply क्या हो रहा है multiply तो हम भी क्या कर देंगे इन base के आपस में multiply A multiply B क्या होता है A B समझ में आगए यहां 3 हो यहां 5 हो तो कितना हो जाएगा 15 और power तो वही रहेगी M की M clear है इसको कैसे लिखेंगे A B के आपस में multiply and power M समझ में आगए power के साथ हमें कुछ नहीं करना clear है भई अब fourth देखो A raise to power M divide B raise to power M जब base अलग-अलग है power same है और लेकिन क्या हो रहा है divide क्या हो रहा है divide तो हम क्या कर लेंगे A B and power क्या हो जाएगी M complete की clear हुई चीज ये चारो rules जब base same है power अलग-अलग है तो base से का ऐसे powers को क्या कर देंगे plus base सेम है power अलग-अलग है divide हो रही है तो base से का ऐसे power को क्या कर देंगे minus multiply में powers को plus कर देंगे divide में powers को माइनस कर देंगे यहां तक clear है अब देखो base अलग-अलग है और power same है लेकिन divide हो रहा है तो अपस में हम भी क्या कर देंगे divide and power as it is and base अलग-अलग है power same है लेकिन क्या हो रहा है divide तो हम भी क्या कर देंगे powers को divide and sorry base को divide and power as it is यहां ते clear है आप देखो a raised to power m raised to power कई बार आप देखते हो ना questions कि power के उपर power होती है हो सकता इसके उपर भी कोई power हो तो कैसे solve करोगे a power m multiply and यानि की a raised to power m multiply and हम इन powers की आपस में क्या कर देते है multiply multiply समझ में आया इसके उपर कोई और भी power होती तो उसकी भी क्या कर देते multiply clear है इन powers की क्या कर देंगे multiply एक last और देखो a raised to power 0 समझ में आया a raised to power 0 अगर कभी भी किसी की भी power 0 हो चाहे वो कितना ही बड़ा number हो चाहे वो कितने ही बड़े variables यनके algebraic expressions हो चाहे कुछ भी हो अगर किसी की भी power 0 है तो हमेशा किसके equal आता है 1 के किसके equal आता है 1 के ये कुछ rules थे भई exponents के जो आपको याद हो गए होंगे आपको ये अच्छे से पहले revise करना अच्छे से याद करना तभी आप questions को अच्छे से solve कर पाओगे clear है अब इन्ही rules के base पे हम कुछ questions करेंगे first question देखिए simplify and give answer in exponential form हमें क्या करना है जो answer है वो exponential form में ही देना है question क्या है 5 raise to power 3 and 5 raise to power 8 first question क्या है 5 raise to power 3 multiply 5 raise to power 8 rules क्या आए कुछ देखो क्या हो रहा है 5 and 5 यानि की क्या है base same है m और n यानि की power अलग-अलग है base same है and power अलग-अलग है यही था न तो क्या करते थे हम m plus n यही rules था न भई a raise to power m multiply a raise to power n is equal to a raise to power m plus and तो यहां भी क्या कर देंगे is equal to 5 raise to power 11 क्या हो जाएगा 5 raise to power 11 इस तरीके से solve करने है न बिल्कुल easy next question simplify and give answer in exponential form अब यहां देखो 3 raise to power 4 divide 3 raise to power 2 क्या है 3 raise to power 4 divide 3 raise to power 2 क्या यादा है base क्या है same है and power क्या है अलग-अलग लेकिन हो क्या रहा है divide तो क्या करते थे m minus and powers को क्या कर देते थे minus तो यहां भी हम क्या कर देंगे powers को क्या कर देंगे minus तो 4 minus 2 3 raise to power 2 कितना आ गया 3 raise to power 2 clear हुआ भी बिल्कुल easy यह ना बिल्कुल easy है questions बस आपको rules अच्छे से याद होने चाहिए यह सारे ऐसे ही है बस हमें क्या करनी है powers को minus करनी है clear है थर्ड देखिए simplify and give answer in exponential form 2 raise to power 3 raise to power 4 यह भी पढ़ा था ना हमने 2 raise to power 3 raise to power 4 power के उपर power तो power के उपर power क्या करते थे a raise to power m and n है ना क्या कर देते थे a m multiply and यही करते थे ना तो यहाँ भी 2 raise to power 3 multiply 4 कितना आजाएगा 2 raise to power 12 कितना आजाएगा 2 raise to power 12 clear है आगे देखिए simplify and give answer in exponential form 4 raise to power 3 multiply 2 raise to power 3 क्या है 4 raise to power 3 multiply 2 raise to power 3 यादा है कुछ आप देखो क्या है base क्या है अलग-अलग और power क्या है same यानि कि a raise to power m multiply b raise to power m यही rule था ना तो इसको कैसे solve करते थे power base की क्या कर देते थे आपस में multiply a b raise to power m यही करते थे ना तो यहां भी हम क्या कर देंगे इसको solve किया था 4 और 2 की multiply करके यहां देखो यह किया था ना अब यही चीज इसने दे रखी है और हमने वापस से इसको इसके अंदर convert करना है इसका मतलब क्या हुआ यह जो 3 power है वो 5 की भी है and 2 की भी है तो हम लगा देंगे 5 raise to power 3 multiply 2 raise to power 3 बस यही करना था और कुछ भी नहीं करना clear है अब आगे देखिए 6 express as rational number हमें क्या करना है इसको rational number में express करना है 3 by 4 क्या है 3 by 4 raise to power 3 क्या है 3 by 4 raise to power 3 आप लोगों को rule याद होगा a raise to power m divide by b raise to power m इसको हमने क्या किया था जब base अलग-अलग है power same है तो a और b को divide कर दिया raise to power m आप देखो यही चीज यह दे रखी है इनकी उल्टे दे रखी है और हमें क्या करना है इसको इसमें convert करना है लेकिन हमें इसमें convert नहीं करना इसमें क्या निकालने के लिए बोला है rational number क्या निकालने के लिए rational number अब यह पूरे के उपर power है यानकी दोनों की अलग-अलग भी है इसको क्या लिख सकते है 3 की power 3 by में 4 की power 3 clear है 3 की power 3 कितना होता है 3 3s are 9 9 3s are 27 clear है 3 की power 3 ऐसे ही solve करते है 3 multiply 3 multiply 3 है ना and 4 की power 3 4 4s are 16 16 4s are 64 clear है तो अंसर कितना आ गया 27 by 64 है ना बिलकुल इजी बस ध्यान से आपको जो 6 rule मैंने करवाए है सरिफ वही याद होने चाहिए उनके अलावा आपको कुछ बे याद रखने की जरूरत नहीं है सारे के सारे question अपने आप होते चले जाएंगे 7 देखिए 5 raise to power 0 7 raise to power 0 minus 16 by 11 raise to power 0 है ना सरी ये तो 3 था ये रहा 9 power 0 plus 7 power 0 सब की power 0 है ना और हमने पढ़ा था जब किसी की भी power 0 होती है तो हमेशा किसके equal होता है 0 K स्वरी 1 K clear है 5 raise to power is equal to 1 तो हमारा answer कितना जाएगा 1 clear है भी बच्चो next देखिए simplify and give answer in exponential form हमें क्या करना है simplify करना है और answer किसमें देना है exponential form में 2 by 7 raise to power 4 multiply 2 by 7 raise to power 3 अब देखो by में है तो क्या हुआ बट base तो ये पूरा है ना base तो same है और power अलग-अलग है याद आया कुछ तो हम क्या करते थे powers को क्या कर देंगे add powers को क्या कर देंगे add तो हम यहां भी क्या कर देंगे 4 plus 3 2 by 7 raise to power 7 clear हुआ अच्छे से बस ऐसे ही करना है और कुछ नहीं करना next question देखिए simplify and give answer in exponential form 2 raise to power 18 by 2 raise to power 8 and 2 raise to power 7 एक मिनट बई question लिखलू 2 raise to power 18 2 raise to power 8 multiply 2 raise to power 7 ये देखिए अब देखो इसको कैसे solve करेंगे 2 raise to power 18 सबसे पहले तो हम इसको solve करेंगे क्या बता चला यहां पे base क्या है same और power क्या है अलग-अलग तो हम क्या करते थे base same हो और power अलग-अलग हो तो powers को क्या कर देते थे आपस में add clear है अब यहां powers को add कर देंगे तो कितना आ जाएगा कितना आ जाएगा 15 8 और 7 कितना होता है 15 2 raise to power 15 अब देखो यहां से क्या situation बन गई 2 की power 18 and 2 की power 15 यहां कि बना क्या 2 raise to power 18 divide by 2 raise to power 15 कौन सा rule बना जब base same है and power अलग-अलग है तो हम क्या कर देते थे power को minus यही करते थे न तो यहां भी हम क्या कर देंगे power को minus तो answer कितना जाएगा 18 minus 15 2 raise to power 3 था ना बिलकुल इजी बिलकुल इजी है बस आपको थोड़ा सा ध्यान से करने की ज़रूरत है clear है वही आब आगे देखिए 5 raise to power 49 multiply 5 raise to power 42 minus 5 raise to power 38 multiply 5 raise to power 53 clear है देखिए कोशन लिखिए 5 raise to power 49 multiply 5 raise to power 42 minus 5 raise to power 38 multiply 5 raise to power 53 clear है अब यह देखिए क्या है power base क्या है same and power क्या है अलग-अलग तो हमें क्या करनी थी base और powers को हम क्या कर देंगे plus समझ में आया minus यहां भी क्या है base same and power अलग-अलग तो powers को हम क्या कर देंगे plus clear है आप देखिए 49 and 42 कितना होता है 91 कितना होता है 91 minus 38 and 53 यह भी कितना होता है 91 5 की power 91 and 5 की power 91 किसके equal आएगा अब 2 में से 2 गया कितना विस्ता है 0 तो यह वही बात हो गई न भी तो किसके equal आजाएगा 0 किसके equal आजाएगा 0 clear है भी बिलकुल last question express the following as the product of power of their prime factors हमें सिर्फ क्या करना है prime factors में इनको express करना है जो आपको आते हैं हम 54 निकाल लेंगे, 96 स्की के प्राइम कि निकाल लेंगे निकाल ले な उस्के प्राइम फेक्टर बीन सिम्र को भी पावर के रूप में लिख देंगे कोशळ आप अपने आप करनाments L कि प्राइम नाप करें निकाल है अगर आपको कोई कोशभ और ku click नहीं निकल रहा है, तो comment box में question number and उसके part number आप डाल देना, next class में हम उस question का solution करेंगे, और thank you